दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ED के सामने पेश नहीं होंगे। ED के समन के बाद आम आदमी पार्टी ने क्या कहा है? सुबह आई खबरों में से एक खबर दिल दहला देने वाली है। खबर है Assam के Golaghat जिले से। तकरीबन पांच बजे का वक्त एक ट्रक से एक बस की टक्कर हुई, चौदह लोगों की मौत हुई। बस में सवार लोग कहां जा रहे थे? वहीं झारखंड में मुख्यमंत्री Hemant Soren के करीबियों के घर ED पहुंची है। क्या तलाशा जा रहा है, मामला क्या है? खबर राजस्थान से भी आई है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी NIA श्री राष्ट्रीय राजपूत सेना के अध्यक्ष Sukhdev Singh Gogamedi की हत्या के मामले में छापेमारी कर रही है। अब सुबह की बड़ी खबरों की तरफ आपको ले चलते हैं। पहली खबर दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal से जुड़ी है। केजरीवाल बुधवार तीन जनवरी को भी प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश नहीं होंगे। प्रवर्तन निदेशालय यानी ED. दिल्ली शराब नीति में कथित घोटाला मामले में ED ने केजरीवाल को समन भेजा है। आम आदमी पार्टी की तरफ से बताया गया है कि Arvind Kejriwal ED की जांच में सहयोग करने के लिए तैयार हैं, लेकिन जांच एजेंसी ने जो नोटिस भेजा है वो गैर कानूनी है। आज तक से जुड़े पंकज जैन की एक रिपोर्ट के मुताबिक आम आदमी पार्टी का यह भी कहना है कि Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करने की साजिश की जा रही है। आप नेताओं के मुताबिक ED ने केजरीवाल को इसलिए समन जारी किया है जिससे उन्हें चुनाव प्रचार करने से रोका जा सके। दिल्ली शराब नीति में कथित घोटाला मामले में ED ने मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को तीसरा नोटिस जारी कर तीन जनवरी दो हज़ार चौबीस को पेश होने के लिए कहा था। इससे पहले केजरीवाल को दो दिसंबर और इक्कीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को भी ED के सामने पेश होने के लिए समन भेजा गया था, लेकिन वो जांच एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए थे। केजरीवाल ने लिखित जवाब भेजकर समन पर सवाल खड़े किए थे, तब भी उन्होंने समन को गैरकानूनी और राजनीति से प्रेरित बताया था। केजरीवाल पर अब क्या कार्रवाई हो सकती है? Arvind Kejriwal के बार-बार ED के सामने पेश ना होने पर अब एजेंसी की तरफ से क्या कार्रवाई की जा सकती है? ED के पास क्या विकल्प है? इंडिया टुडे ने इसे लेकर वरिष्ठ वकील गीता लूथरा से बात की। गीता लूथरा का कहना है कि ED के समन पर पेश ना होने पर जमानती वारंट, उसके बाद भी पेश ना होने पर गैर जमानती वारंट जारी होता है। यह प्रोसेस है, अगर कोई उसके बाद भी पेश नहीं होता है तो उसे अरेस्ट किए जाने का प्रावधान है। अब अगली खबर पर चलते हैं। Assam के Golaghat जिले में एक ट्रक से एक बस की टक्कर हो गई। इस घटना में बारह से ज्यादा लोगों की मौत हुई है, जबकि घायलों की संख्या पच्चीस से ज्यादा बताई जा रही है। यह घटना Assam के Golaghat जिले के डेरा गांव के नजदीक हुई। आज तक के सहयोगी पूर्ण विकास बोरा की रिपोर्ट के मुताबिक आठखेलिया से बोगीबिल पिकनिक मनाने के लिए पैंतालीस लोग बस में सवार होकर निकले थे। लगभग पांच बजे का वक्त देर गांव के नजदीक बालीजान में मार्गेरिटा से आ रहे ट्रक से टक्कर हो गई। अब तक मरने वालों की संख्या चौदह पहुंच चुकी है। कई घायलों को अस्पताल लाया गया, यहां कुछ की हालत गंभीर बताई जा रही है। अब चलते हैं अगली खबर की ओर।
ED ने झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren के मीडिया सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू के घर पर छापेमारी की। यह छापेमारी अवैध खनन मामले में की जा रही है। अभिषेक प्रसाद और साहेबगंज के डिप्टी कमिश्नर के घर के साथ साथ 12 जगहों पर छापेमारी की गई है। एएनआई के सूत्रों के मुताबिक झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren के रांची में करीबियों के परिसरों में भी रेड डाली गई है। यह कार्रवाई मनी लॉन्ड्रिंग मामले में की जा रही है। अब अगली खबर की बारी। श्री राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष Sukhdev Singh Gogamedi की हत्या के मामले में NIA हरियाणा और राजस्थान में 31 जगहों पर तलाशी अभियान चला रही है। बता दें कि साल 2023 के दिसंबर महीने में गृह मंत्रालय की ओर से इस मामले की जांच NIA को सौंपी गई थी। बाकी इन खबरों का हर update आपको मिलेगा The Lallantop पर। आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। शुक्रिया।